हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चूड़ा मटर की रेसिपी शेयर करूँगी, जो कि बनारस की एक बहुत ही फ़ेमस रेसिपी है और लगभग हर एक घर में बनाई जाती है। लेकिन आज मैं इसे थोड़ा सा ट्विस्ट दूँगी और एक डिफरेंट ही स्टाइल से बनाऊँगी। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मुझे उम्मीद है ये आपको बहुत पसंद आएगी और मकर संक्रांति भी आने वाली है तो उसमें भी चूड़ा बनाना और खाना हमारी परंपरा है। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने एक पैन ले लिया है और पैन में मैं यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ। और ये मैंने एक कप चूड़ा लिया है। इसे हम पोहा, चिड़वा इन सभी के नाम से भी जानते हैं। ये बिल्कुल पतली वाली जो आती है ना, उसे आप लें, उससे ये बहुत ही अच्छी और क्रिस्प बनेगी। तो इसे हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हम इसे भूनेंगे। इसे भूनने में लगभग आपको दो से तीन मिनट लगेंगे, लेकिन आराम से स्लो फ्लेम पे ही भूनिएगा और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग हम थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड करेंगे। वीडियो रिकॉर्डिंग में सॉल्ट ऐड करना रह गया है और जब आप इसे देखेंगे कि ये जब आप हाथों से अगर आप इसे प्रेस करते हैं और ये बहुत अच्छी तरीके से क्रश हो जा रही है, टूट जा रही है, इट मीन्स कि आपका जो चूड़ा है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से बुनकर तैयार हो गया है। इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और फिर इसी पैन में मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ। जब ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो अब मैं इसमें वन टीस्पून जीरा ऐड कर रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल में ये बहुत ही अच्छा टेस्ट करता है। आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई और भी ऑयल ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे छः से सात लहसुन लिया है, जिसे हमने बारीक कट कर लिया है, और दो हरी मिर्च है, उसे भी हमने बारीक कट कर लिया है। इन सभी को हम इसमें डाल देंगे और इसे थोड़ा भूनेंगे। और अब मैंने यहाँ पे दो बड़े प्याज लिए हैं, जिसे कि हमने लंबाई में कट कर लिया है। इसे हम डाल के थोड़ा भून लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे एक कटोरी मटर लिया है, ये बिल्कुल फ्रेश मटर है। इसे हमने अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है। हमने जितना चूड़ा लिया है, मटर भी हम उतना ही क्वांटिटी में लेंगे। अब मैं इसमें वन टेबल स्पून चीनी ऐड करूँगी, सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे डालकर हम मिक्स कर लेंगे और लिड लगाकर हम इसे थोड़ी देर स्लो फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे, ताकि जो हमारा मटर है वो अच्छी तरीके से पक जाए और सॉफ्ट हो जाए। आइए मटर को चेक कर लें। मटर लगभग पक चुकी है। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon जीरा पाउडर, थोड़ी सी ब्लैक पेपर। इन सबको डालकर हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और अब मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है, जिसे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब मैं इसमें half tea spoon black salt डाल रही हूँ। ब्लैक सॉल्ट आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसे डालने से एक बहुत अच्छी सी चटपटी सी टेस्ट आती है। इसे लिड लगाकर हम इसे स्लो फ्लेम पे पकने देंगे, ताकि जो मटर है वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए।
आइए अब मटर को चेक कर लेते हैं। आप देख रहे होंगे मटर बहुत अच्छी तरीके से स्मैश हो जा रही है, यानी कि ये बहुत अच्छी तरीके से पक चुकी है। अब मैं इसमें थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया डाल रही हूँ। और अब मैं यहाँ पे हाफ नींबू का रस भी इसमें हम ऐड कर देंगे। इसे एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। इसे डालकर हम मिला देंगे और फ्लेम को हम बंद कर देंगे। हमारा चूड़ा मटर बनकर बिल्कुल तैयार है। अब आइए मैं इसे आपको सर्व कर कर दिखाती हूँ। इसे सर्व करने के लिए हमने प्लेट में जो हमने चूड़ा भून कर रखा था उसे हम डाल देंगे। फिर उसके ऊपर हमने जो मटर बनाया है उसे डालेंगे। थोड़ी सी टोमेटो सॉस आप उसमें डाल दें और फिर इसके ऊपर से हम कुछ सेव या बीकानेरी भुजिया जो आती है उसे हम डाल देंगे। और आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ी सी नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो हमारा चूड़ा मटर बनकर बिल्कुल रेडी है। इसे मैंने थोड़ा रेगुलर स्टाइल से हटकर कुछ डिफरेंट तरीके से बनाया है। इस तरीके से बनाने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और चूड़ा का एक बहुत अच्छा सा क्रंच और मटर की जो सॉफ्टनेस और जो चटपटापन उसका मसाले का है वो एक बहुत ही अच्छा टेस्ट करता है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। इसे कहीं आप टिफ़िन में या कहीं आप बाहर जाते वक्त पिकनिक पे भी ले जाएं तो इसे खाना बहुत ही अच्छा लगता है। चूड़ा को आप अलग पैक करें और जो मटर आपने बनाया है उसे अलग पैक करें और खाते वक्त आप इसे मिक्स कर कर जब आप इसे सर्व करेंगे और खाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। Thank you, thank you for watching.